नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का आपके अपने एसे टीप चैनल में 36 गड़ में स्वास्थाइभाग में भरती निकल कर आई है जिसके बारें पूरी जानकारी हम इस एडियो में देखेंगे देखें कोरबा जिले में कनिष्ट कर्मचारी चैन बोट के माध्यम से 243 पद उपर भरती होगी दुख जिले में 178 पद उपर राजनन्द गाउ में 25 पद उपर धमतर जिले में 40 पद उपर लेकिन यदि आप इन जिलों से बाहर है फिर भी उनके लिए भी यहाँ पद है ले चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आदेखें करियालाइवर इसेस करिष्ट कर्व चारी चैन बोट बिलासपूर 36 गर्में करिष्ट कर्म चारी चैन बोट का इस्थापना हुआ है ठीक ना कोरबा जिले में उसी का ज्यापन है देखें कर आपका इस आपिसियल वेबसा जानकार देख्या अंलाइन आवेदन भरने की प्राणभी तिथी आपका 1961 2020 से आप लैन आवेदन कर सकते हैं अंतिम तिथी आपका दस अपरेल 2022 रखा गया है और दावावापत्ती का आपको समय दिया जाएगा 18 अप्रेल से 27 अप्रेल तक इस प्रकार दिया जाएगा आप चलिए हम पदों के उरेड़ संबंदी जानकारी देख लेते हैं आवेदन आपका अनलाइन भरा जाएगा इसको आप ध्यान दिजिएगा और अभी प्रार्मभी के वंतिम्ति थी हमने देखा वहम पदों का उरेड़ देखते हैं देखिए पद आपका है फार्मासिष्ट गेरड़ दो कि आपके 15 पद निकले हुए हैं जिसमें हाँ केटेग ग्रामीर स्वास्त स्यंजक पुरुस के आपके शाट पद निकले हुए हैं आपको सी एप दिखाओगा बिच में ग्रामीर स्वास्त स्यंजक में उसका मतलब होता है अग्रडी पद ठीक यहां ध्यान दीजेगा और यहां नोट में बताया गया है ग्रामीर स्वास्त स्यंजक पुरुस के लिए और वाडबवाई के लिए केवल पुरुस से भियर्थी ही पात्र होंगे इनके लिए हम यह गयता देख लेते हैं यह गयता क्या होनी चाहिए देखिए फार्मासिट ग्रेड जीरो दो के लि ड्रेसर गेड जीरो दो के लिए दस्वी कक्छा उत्तिर होना चाहिए ग्रामीर स्वास्ता सेनज़क फुरुस के लिए आपका एक वर्सिय डिप्लोमा होना चाहिए बहुत देशीय कार्यकरता प्रसिक्षण में सांत में बार्मी आपका जिविग्यान से होना चाहिए आए ग सचक चवकीदार ओपिडी असिस्टेट कुक के जो पंदी निकले हो हैं उनके लिए आठी पास युग्यता रखा गया है मतलब आठी पास है तो आप पूरी तरह से भर सकते हैं अब यहां देखिए आयू की करना आपकी एक जैनवरी 2022 से की जाएगी जिसमें आपको निंतम आप आरक्षित वर्ष तक यहां फिर भी बहर सकते हैं इस पकार सिसमें आविदन कोन-कोन कर सकता है तो इसके लिए जो है इसके सभी पदों के लिए का कुरबा जिले का इस्थार निवासी हो ना निवार रहे किया इसके अलावा दूसरे जिरे के अभियर्थिसमें यहां देखिए आपका वेतन मान दिया हुआ है एक नट में दिखा देता हूँ आपको देखिए वेतन मान दिया हुआ है और आपका चैन सुची किस प्रकार आपका चैन प्रक्रिया होगा उसको भी बताए गया है तो चैन प्रक्रिया को आप अच्छे से पढ़ लिजेगा इ ने जानकरिया देखिए यहां वेतन दिया हुआ है वेतन भी आप देख लीजिएगा और चर्ण प्रक्रिया को भी अच्छे से देख लीजिएगा इन सभी में आपका जीले का इस्थान निवासरी होना अनिवार रहे इसके लिए आविदन सुल्क भी आपको लगेगा यहां बताए गया है अनलाइन आवदन सुल्क सामने वर के लिए 3.500 रुपए और पिछरा वर के लिए 2.500 रुपए अंसुची जाती जान जाती वह नहीं सकते जान वह दिव्यां के लिए 200 रुपए विसेस पिछरी जाती जाती जैसे पहाड़ी कोरवा विर्होर के लिए 50 ठीक जो आपका सूल्क है वापस योग्या नहीं होगा उनलाइन इसको आपको जमाह करना है तो इस प्रकार से आपको ऑनलाइन आवदन करना है आसा करता हूं यह आपको समझ मेहा होगा चलींगली भरतिक बारें मिबात करते हूं चलिए अगला भरती आपका निकल करा है कारालेम उखच के सांग शास्ततकारी दूर जीले का वेकेंसी है विग्यापन प्रारूप यहां देखें तो देखिए आपको बताया गया है कि इसमें जो है आपको कारालेम जाकर सुवें आविदन जमा करना है ठीक इसके लिए स्टाफ नर्स MPW जुनियर सेक्रेटियर क्लास फोर्ट है न मतलब चतूर सेड़ी इन सबी के लिए पोष्ट निकला हुआ है आजाध हाष्टल महावीर कोईर सेंटर मालवीय चब दूर्ग में आविदन लेने कसम है प्रात दस बस से आविदन लिया जाएगा यहां तीथी ब दावा अपत्ति कर सकते हैं और अंतिम दावा अपत्ति के बाद 30 मार्च को आपको सुची अंतिम सुची प्रादांग किया जाएगा और को आविदन जमा करना है या 28 मार्च को आपका दावा अपत्ति कर सकते हैं एक अप्रेल को निराकरर दिया जाएगा दावा अपत्ति का आजन किया जाएगा क्लास फोर मतलब चतूर सेड़ी के लिए आपका 30 मार्च को आप दवापत्ति कर सकते हैं इसका निराकरण के लिए सुची मतलब इसमें कौसर पाइक्छा नहीं लिया जाएगा ठीक इसका डायक परसेंड के आधार पर चैन किया जाएगा इसमें देख के बात करते हैं स्टाप नर्स के 27 पद निकलावाए 14,000 वेतन रहेगा आपका नर्स से समधित आपके पास कोर्स होना चाहिए जुनिया सेक्रेटियल असिस्टेंट के 27 पद निकले हुए है इसके लिए आपको जो है 12,000 वेतन रहेगा बार ही पास होना चाहिए क्लास फोर भृत्य के लिए मतलब क्लास फोर चतिसरी के लिए आपके 27 पद हैं जिसमें दसी पास योगयता रखा गया है 10,000 वेतन दिया जाएगा इसमें इसमें भी आपको मैं बता दू कि इसके लिए दुग जिले का स्थानी निवासी होना आनिवार है दुग जिले के ब भरती के लिए निनतम 18 वर्स अधिक्तम 70 वर्स आपका आयू सीमा रखा गया है तो आप इसमें फों भर सकते हैं ठीक आयू गर्न आपकी एक जनवरी 2022 से की जाएगी जिसमें आपका आउधन सुल्क रखा गया है दिवांग जाती-जाती-जाती महिला के लिए 100 रुपए औ आधन सुल्क जो है आपका प्रतेक पत के लिए जो आउधन सुल्क है आपको राश्व्प्र वैंक द्वारा Лिखित पैक्छा के आज़न किया जाएगा इस सभी करियां इसमें दी हुई है इसको आप अच्छे सपल लिजेगा आप सभी को चैन प्रक्रिया इसको समझ ब्या जाएगा इसका भी पीडियाप आपको टेलिग्राम रूप में मिल जाएगा वासे आप चैन प्रक्रिया को अच्छे से समझ लेजेगा बाकी इसके लिए आवेद इसको खुला हुआ है उसके लिए पद निकला हुआ है इसके लिए ध्यान से समझे तो आपको है अनलाइन आवेदान आपको करना है 27-3-2022 तक अनलाइन आवेदान आपकर सकते हैं ठीकना अनलाइन आवेदान करने की अंतिम चिरी 27 मार्स 2022 रखी गई है आप गरियाबंद के आफिसियल वेबसाइट पर जाकर आप अनलाइन आवेदान कर सकते हैं चलिए इसमें हम बात कर लेते हैं कौन-कौन सपद है तो इसमें जो देखिया आपका विन विद्यालों निकले हुए हैं गरिया बंजिले के सभी विद्यालों हैं आपका शासकी उतकृष्ण सभी में निकले हुए हैं सभी में वित्यालों आपका 5600 उर्पए होगा और एक पर शविदार के लिए एक पद निकला हुआ है तो इस प्रकार से आपके 25 पद निकले हुए हैं पंडाजालों चाहिए यदि आप आटवी का शावतिर है तो आप इसमें पूरी तरह से फूम होना चाहिए जैनवरी 2022 की स्थिति से आइग गड़ना के जाएगी जिसमें आपको 18 वर्ज कंप्लिट होना चाहिए इस वकार से इसमें भी आप अप्लाई करना कर सकते हैं लेकिन आपको गरिया बंजीले का इस्थाइन नीवासी होना अनिभार है पंडरतीन 2022 को यह जारी ह सकते हैं इसमें आपका जो है इस वेब साइट में जाकर आप अनलाइन आवेदान कर सकते हैं चलिए अगली भर्तिक बारे में बात करते हैं अगला फर्ति आपका निकल कराया है काराले मुकर्चिकित साम स्वास्ततकारी जिला धमतरी 36 गर के तरप से धमतरी जिले में आपका विज्यापन निकल कराया है इसके लिए देखिए अनलाइन आवेदन करने की अंतिमति थी आपका जो है 142022 रखा गया है मतला बेक अपरेल 2022 2022 तक आप अवेदन कर सकते हैं अवेदन किस्प कर किया जाएगा यहां देख सकते हैं अफ्लाइन आवेदन आपको किया जाएगा ध्यान से समझेगा 14202745 बज़ तक काराले मुकर्चिकित स्वास्ततकारी जिला धमतरी 36 गर में केवल पंजीक रिड़ा के आश्पीट पोस् आपका दिया हुए वेदन कितना रहेगा फिर यहां देख्त पद दिया हुआ है फिर यहां सिरड़ी वारत बताया गया है कि अनरा जनरल के लिए OBC के लिए कितना पद हैं आपका सच्रिक गयता बताए गया है तो यहां समय फिच्कोलोजी के लिए 31500 वेतन रहेगा समंधिस सब्जेक्ट से आपके पास दिग्री होना चाहिए सभी में आपके लग भाग लग पास्ट से आपका डिप्लोमा या टिगृ आपकेपास होना चाहिए सभी में लगभग एक एक पद निकले हुए हैं लेकिन हैं MPW में जो है च्छाय पद निकला हुए है बागी सभी में लगभग एक एक पद निकले हुए हैं आगे हम बात करें क्लास फोर की तो क्लास फोर का दस जाद प्रती महीना वेतन रहेगा जिसमें 6 पत निकला हुआ है दस ही पास्यव करता रखा गया है अटेंडेंट नर्सी का जोक पत आपका निकला हुआ, 8800 पर वेतन रहेगा, 22 पास्यव करता रखा गया है नर्सिंग आफिसर के लिए 16500 सब वेतन रहेगा, BSCI GNM नर्सिंग होना चाहिए, नर्स फोर जेरिट्रिक के या फिर पेलेटिव के लिए आपका 16500 सब वेतन रहेगा, चार पत निकला हुआ, BSCI GNM नर्सिंग होना चाहिए, नर्सिंग आफिसर के लिए भी सेमय गेता, BSCI GNM नर्सिंग होना चाहिए दो पत निकला हुआ है स्टाप नर्स के लिए भी छाय पत निकला हुआ है इसे में युगता है इस डबलू सी संगवारी काउंसिलर के पत निकले हैं संगवारी के अंतर गार तेरह जार पांसो प्रतिमहिना वेतन रहेगा ग्रेजुएशन होना चाहि इसमें भी आपको गिर्जुएशन होना चाहिए साथ में आपके प्रतिमहिना वेतन रहेगा चाहिए इसमें जो है आपका इभी पूरी तरह से आपका समीधा भरती है 16500 रुपए से कम वेतन जिसमें है या फे 16500 रुपए हैं उसमें केवल 36 गर के धमतरी जीले के निवासियों को प्रात्मिक्ता दिया जाएगा मूल निवासियों को बाकी इस से अधिक जिसमें वेतन है उसमें 36 गर के सभी जीले के निवासियों को समान प्रात्मिक्ता दिया इस प्रकार से सारी जानकार यह आपको दी गए हैं चैन प्रक्रिया बताए गया है कि इस प्रकार आपका चैन होगा सच्रिक योग्यता की आधार पर इन सभी को आप अच्छेश पल लिजेगा सभी का पीडियाप आपको टेलिगांड भूप मिल जाएगा यहां आपको कुछ सुल्क लएगा जो आपका सव रुपए 200 रुपए 300 रुपए इस प्रकार से है आप देख लिजेगा सुल्क को इसको आपको डिडी के बाध्यव से बैक पे जबा करणा है आपको तो इस प्रकार से आप इसमें आफ्लाइन आवेदान करना है इन सभी का 12 पेश का पीडिया मिल जाएगा यह आधैन पत्र का प्रारूप इसप्रारूप को आपको निकाल के अफ्लाइन इसस फोरफ पोस्ट या पंजी क्रिण डाके मांदम से आवेदान करना है तो यह सारी झाल झाल